गुड मॉर्निंग गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel G B T G K by trick 99 में आप सभी का पुनः स्वागत है एक बार। चलिए दोस्त, आज हम देखेंगे R B R C Allahabad का कट ऑफ क्या रहने वाला है। एक्चुअली बहुत दिनों से कट ऑफ टाइम नहीं मिलने के कारण ये कट ऑफ का वीडियो नहीं आ रहा था, लेकिन आज हम आप लोगों के लिए कट ऑफ का वीडियो प्रॉपर लेके आ चुके हैं। ये आर आर बी इलाहाबाद का, ठीक है। इसमें ये देखना है कि आखिर वैकेंसी कितनी है, कट ऑफ कितना रहने वाला है, प्रॉपर क्या रह सकता है कट ऑफ, ये देखने वाली बात है। जैसा कि आप देख सकते हो एन सी आर अलाहाबाद का है ये कट ऑफ, ताल ठोक के इससे ज़्यादा नहीं जाएगी, ठीक है। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करेंगे कि यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले जाके सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि कोई भी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए जल्द से जल्द। और टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाइए ताकि कोई भी पीडीएफ, कोई भी मैसेज, और अभी जो कुछ देर पहले मैंने क्विज़ स्टार्ट किया है, यानी कि आप पढ़ाई के साथ साथ कमाई भी कर सकते हो, यानी कि कुछ 10 सवाल 15 सवाल का जवाब दो, यानी कि पर सवाल का 1 रुपया अभी फिक्स है, बाद में ये बढ़ भी सकता है, 1 रुपया या 200 रुपया आप आपको दे देंगे, आपका सही जवाब रहेगा तो। तो ये क्विज स्टार्ट हो चुका है टेलीग्राम पे, आप टेलीग्राम से ज़रूर जुड़िए और जो प्रोसेस है इससे पहले वाले वीडियो में आप देख सकते हो। तो चलिए, मैंने तीन आर सी का कटअप वीडियो ला चुका था, डाल चुका था इस पर, और नेक्स्ट ये है एन आर सी इलाहाबाद, ठीक है। तो चलिए इलाहाबाद का कट ऑफ क्या रहने वाला सही से आज हम देखेंगे। आपको प्रॉपर पूरा वीडियो देखनी है शुरू से अंत तक, तभी जाकर के आपको सही से समझ में आएगा आखिर क्या कैसे हुआ, क्योंकि कुछ लोग कमेंट करते रहते हैं, प्रॉपर वीडियो देखते नहीं, जाकर के डायरेक्टली कट ऑफ देख लेते हैं और फिर पूछते हैं कि ये कैसे हुआ वो कैसे हुआ, उल्टा सीधा कमेंट करते रहते हैं। इससे बढ़िया है कि आप सही से पूरा वीडियो देखिए, स्किप मत करिए पूरा, तब जाकर के सही से मालूम चलेगा हाँ रियली में इतना कट ऑफ रहने वाला है, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। Rrc Ncr Allahabad, सबसे पहले इसमें हम देखेंगे टोटल वैकेंसी कितनी है। टोटल वैकेंसी है 4730, यानी 4730 वैकेंसी है, ठीक है। सबसे ये सब मायने रखता है, 4730 वैकेंसी है। और ये देख सकते हो वैकेंसी यूआर का इसमें कितना है, यूआर का इसमें वैकेंसी है टोटल 2080, यानी कि 2080 यूआर का वैकेंसी है। 1175 ओबीसी का है, 678 ई एस सी का है और ई डब्ल्यू एस के 474 है और एस टी कैटेगरी का 317 वैकेंसी है, ठीक है। वैकेंसी ये रहा, वैकेंसी के बाद इतना टोटल वैकेंसी है। उसके बाद टोटल कैंडिडेट जो फिजिकल के लिए क्वालिफाई होंगे किस कितना होंगे, जो वैकेंसी प्रॉपर है उसका 3 गुना, यानी कि 4730 को यदि हम 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 14190 टोटल कैंडिडेट को क्वालिफाई किया जाएगा फिजिकल के लिए, ठीक है। उसके बाद देखेंगे टोटल एप्लीकेशन कितना आया हुआ है। इसमें थोड़ा बहुत वेरी हो सकता है क्योंकि प्रॉपर।
प्रॉपर नहीं, एक्चुअली ये करेक्ट है। इसमें नौ लाख ग्यारह हज़ार बिरानवे इतना कैंडिडेट अप्लाई किए हैं इस बार rrc Allahabad से, ठीक है। इलाहाबाद का कट ऑफ हाई रहता है, कोई दिक्कत नहीं। इस बार क्या रह, रहने वाला है, प्रॉपर वीडियो देखने के लिए आप सही से देखिए, स्किप मत करिएगा। इस बार देखिए फर्स्ट फेज़ में जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें तो लगभग बहुत सारे कैंडिडेट उत्साहित थे, यानी कि एक्साइटेड थे कि हम जाके ग्रुप डी का एग्ज़ाम देंगे, नौकरी हो ही जाएगा। और जो जॉब करते थे, जो कभी किताब भी नहीं देखा, यानी कि विनोद टाइप स्टूडेंट, बहुत सारा वीडियो आपने वायरल देखा होगा यूट्यूब पे। तो जो फर्स्ट फेज़ में एग्ज़ाम था तो उनको तो कुछ मालूम नहीं था क्वेश्चन का लेवल कैसा है, कैसा आ रहा है। तो सभी लगभग मैक्सिमम स्टूडेंट यानी 55% के आसपास में स्टूडेंट देने के लिए, एग्ज़ाम देने के लिए स्टूडेंट पहुंचा था। लेकिन जब फर्स्ट फेज़ बीत चुका है तो विनोद टाइप स्टूडेंट, यानी कि हमने ये नहीं कहेंगे विनोद टाइप, जिनके पास टाइम का अभाव था, वो उन्होंने सोचा कि आखिर मैंने पढ़ा ही नहीं है तो एग्ज़ाम क्यों दूँ। तो इस, इस कारण से आप क्वेश्चन का लेवल ऑफ डिफिकल्ट, डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से देखते हुए उन्होंने क्या किया, एग्ज़ाम को छोड़ा है। तो सेकेंड फेज़ में जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कट ऑफ डिक्रीज़ रहने का, वो टोटल अपीयर्ड स्टूडेंट पे डिपेंड करता है, जो कि 38 से 40% ही बताया जा रहा है। लेकिन कितना सही मायने में एग्जैक्ट है ये अभी नहीं कोई बता सकता है। अनुमान लगाया है आप ही लोगों में से स्टूडेंट के से ये अनुमान लगाया है। उन्होंने बताया है कि बस मेरे क्लास में इतना, मेरे रूम में इतना स्टूडेंट था, मेरे रूम में इतना था। उस हिसाब से सभी ने अनुमान लगाया कि 38 से 40% स्टूडेंट एग्ज़ाम अटेंड कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन हम फिर भी सेफ्टी के लिए 55% लेके चलते हैं, जिससे कि आप सेफ रहो। यानी कि आप, हम जो बताएंगे कटअप उससे यदि 2-4 नंबर नीचे भी रहता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से तैयारी में लग सकते हो, फिजिकल की तैयारी में। यदि हम 55% भी लेके चले तो आप पाँच लाख ग्यारह हज़ार स्टूडेंट, ग्यारह सौ, पाँच लाख ग्यारह सौ स्टूडेंट टोटल हुआ जो एग्ज़ाम दिया, ठीक है। मेरे हिसाब से मैक्सिमम लेके चलता हूँ। पर सीट कंपटीशन क्या था सीट के हिसाब से, तो देखिए एक सौ बिरानवे पर सीट कंपटीशन था, यानी कि नौ लाख ग्यारह हज़ार बिरानवे स्टूडेंट ने अप्लाई किया था और टोटल सीट कितना था सैंतालीस सौ तीस, यानी कि ये जो है फाइनल है मेरिट के लिए पर सीट कंपटीशन, फिजिकल के लिए नहीं, फिजिकल के लिए इससे भी कम होगा। लेकिन सबसे पहली बात यहाँ पे मायने ये रखता है कि जब इतना स्टूडेंट एग्ज़ाम दिया ही नहीं है 9 लाख समथिंग, तो हम ये पर सीट कंपटीशन कैसे डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो एक्चुअल कंपटीशन क्या रहने वाला है, तो एक्चुअल कंपटीशन जो हुआ वो टोटल मान लीजिए इतना स्टूडेंट एग्जाम दिया पाँच लाख ग्यारह सौ और इतना एक को लेना है फिजिकल में, यानी चौदह हज़ार एक सौ नब्बे को फिजिकल के लिए लेना है, तो टोटल पर सीट कंपटीशन आ जाता है 35। यानी कि यदि आपको क्वालिफाई करना है तो आपसे आगे जो 34 स्टूडेंट है उसको आ, मतलब पीछे करना होगा, ठीक है। तो ये हम इजी नहीं कह सकते, आ, लो नहीं कह सकते, ये थोड़ा मॉडरेट या तो हाई के लेवल में ला, ला, ला सकते हैं इसको, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलो सस्ता वाला मिठाई बांट लेना, फिर भी ठीक है ये।
रुको ज़रा आगे देखिए, Final competition for merit, merit के लिए फाइनल कंपटीशन कितना रहने वाला है तो सबको पता है जितना सीट है उतना ही लेगा, यानी कि जितना भी फिजिकल के लिए लिया गया है उसका वन थर्ड यानी कि कितना तीन परसेंट कंपटीशन आ जाता है। यानी आपको यदि फिजिकल में क्वालिफाई करना है, फिजिकल के बाद मेरिट के लिए क्वालिफाई करना है तो आपसे आगे जो भी तीन दो स्टूडेंट है उनको पीछे करना होगा, ठीक है। यानी कि दौड़ करके पीछे नहीं करना होगा, नंबर फीस जो सीबीटी है, सीबीटी में उससे थोड़ा बहुत ज़्यादा नंबर लाना होगा, उसी हिसाब से आपका कट ऑफ डिसाइड होगा, ठीक है। लेकिन फिर भी आप भरोसा रखिए, बहुत सारे स्टूडेंट एग्जाम छोड़ते हैं, यानी कि क्वालिफाई करने के बाद भी छोड़ते हैं, ठीक है। मान लीजिए कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका एन टी पी सी में हो गया, वो भी एग्ज़ाम दे चुके हैं। कुछ ऐसे स्टूडेंट जिनका ट्रैक मैन पहले से था रेलवे ग्रुप डी में, वो भी फिर से उनका ट्रैक मैन ही मिल गया तो वो एग्ज़ाम छोड़ देंगे, यानी कि ज्वाइनिंग लेटर ज्वाइन नहीं करेंगे, तो ये कटअप फिर डिक्रीज होगा, ठीक है, लिस्ट निकलेगा। एग्ज़ाम डेट सेकेंड फेज़ में रह हुआ था, ये कब से कब तक चला था? छब्बीस सितंबर से लेकर आठ सॉरी छब्बीस अगस्त से आठ सितंबर तक सेकेंड फेज़ का एग्ज़ाम चला था। इससे पहले सत्रह अगस्त से पच्चीस अगस्त तक एग्ज़ाम चला था फर्स्ट फेज़ का, ठीक है। बात करें हम डिफ़िकल्टी लेवल की सेकंड फेज़ में क्या था, तो देखिए सेकंड फेज़ में नंबर ऑफ अटैम्प्ट बढ़ा है। अब बताओ कैसे बढ़ा है। फर्स्ट फेज़ में किसी को मालूम नहीं था कैसा क्वेश्चन पूछेगा कैसा नहीं पूछेगा, तो बहुत सारा स्टूडेंट रिस्क भी नहीं रिस्क नहीं लिया और जो भी हो उस उन्होंने अटैम्प्ट किया। लेकिन सेकंड फेज़ में एनालिसिस यूट्यूब पे बहुत सारा यूट्यूब चैनल वाले करवाए हैं, जिससे यदि मान लीजिए आपने दस दिन भी सही से देख लिया इस एनालिसिस, तो आपको पता चल गया होगा कि इस टॉपिक से पूछ रहा है। यानी जैसे कि एग्जाम्पल देता हूँ, बहुत सारे यूट्यूबर ने बता दिया कि एन सी ई आर टी से क्वेश्चन आ रहा है साइंस का, एग्जाम्पलर से, N C E R T exemplar से, तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने इस बीच में आठ से दस दिन में एन सी ई आर टी को आठ दस बार पढ़ गया। तो इससे क्या होगा, तो उसका जो साइंस में है, तो जो भी मान लीजिए फर्स्ट फेज में जिनका अटैम्प्ट पंद्रह क्वेश्चन था, सेकंड फेज में ऑलरेडी उसका अटैम्प्ट बीस हो जाएगा, फिक्स है इससे। तो इससे ये नंबर ऑफ अटैम्प्ट बढ़ेगा, कटअप बढ़ने का संभावना बनता है यहाँ पे, ठीक है। ये पॉइंट है, इसलिए मैंने कहा था शुरू से वीडियो देखना है, सही तब मालूम चलेगा। तो इस हिसाब से हम लेके चले तो करने वाले तो बहुत सारे कर सकते हैं, जैसे कि पच्चीस क्वेश्चन है तो पच्चीस में से लोग पच्चीस भी कर सकते हैं। जब सबको मालूम था इस टॉपिक से क्वेश्चन आ रहा है तो उन्होंने रिवीजन कर लिया होगा। डिफिकल्टी लेवल तो ईजी था मैथ रीजनिंग का, अभी तक अभी तक फिलहाल ईजी है। तो चलिए हम मान लेते हैं अठारह क्वेश्चन उन्होंने मतलब सही कर लिया, टोटल हो गया, ठीक है। रीजनिंग तीस में से बीस कर सकता था ईजिली। साइंस पच्चीस में से पंद्रह। देखिए इसमें जो स्टूडेंट एग्जाम दिया है वो सौ परसेंट विनोद नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये एग्ज़ाम वही अटेंड किए हैं जिनको मालूम चला फर्स्ट फेज देखने के बाद, एनालिसिस देखने के बाद कि हाँ हम मैं कर सकता हूँ, तो इसलिए cut off number of question attempt बढ़ सकता है इसमें, ठीक है। फिर भी आ, आप ये मत देखना कि एनालिसिस जो यूट्यूब पे करवाते हैं लाइव रिकॉर्डिंग करके, तो उसके हिसाब से वो तो विनोद टाइप स्टूडेंट का लाइव रिकॉर्डिंग करवाते हैं। जो ओरिजिनल स्टूडेंट जो एग्जाम देख के निकल गए वो टाइम कहाँ देते इसमें, वो तो भाई अपना एग्जाम दिया चुपचाप निकल लिया वहाँ से। और जो बच्चा थे इसको क्वेश्चनों मालूम नहीं, एक को दो सौ दो ठो क्वेश्चन याद नहीं, आपने देखा होगा सारा वीडियो में, चाहे उमंग स्टडी का हो या कोई भी हो, एग्जाम गुरु थ्रू का ऐसा बहुत ही सारे चैनल है इस पर, तो वो उसी स्टूडेंट का इंटरव्यू लेते हैं जिसको खुद नहीं पता है आखिर ये क्वेश्चन पूछा गया था, किसी ने सही से पाँच छः का सात क्वेश्चन ही जवाब दिया था। तो ऐसे क्वेश्चन वो, वो कितना अटैम्प्ट करेगा मैक्सिमम, वो मैक्सिमम अटैम्प्ट करेगा भाई पचास साठ यही अटैम्प्ट कर पाएगा। लेकिन जो ओरिजिनल क्रीम बंदा है, जो पढ़ा है, वो अटैम्प्ट किया अपना जितना करना था और चुपचाप निकल लिया वहाँ से, ठीक है। इसीलिए उस एनालिसिस पे मत जाना, ठीक है। अब कटअप क्या रहने वाला वो तो बाद में देखेंगे। देखिए पहले जो फैक्ट है वो हम बता देते हैं। आपको बुरा लग रहा है तो हम भाई आपको खुश करने के लिए कटअप नहीं बनाएंगे, ठीक है। आपको बुरा लग रहा है आप वीडियो मत देखिए, स्किप कर दीजिए, ठीक है। जो फैक्ट है वो बताएंगे। साइंस 25 में से 15 और जीके जीएस 20 में से 10 ही लेके चलें, फिर भी इसको हम जोड़ते हैं टोटल एवरेज स्कोर, यानी कि एवरेज स्कोर ये है तो 18 20 15 10 तिरसठ होता है, यानी कि because of first phase analysis but attendance decrease that is plus point. हाँ तो ये देखना है कि देखिए अटेंडेंस तो एनालिसिस पे बढ़, यानी कि आपका अटेम्प्ट तो बढ़ गया एनालिसिस के देखने के बाद, लेकिन नंबर ऑफ स्टूडेंट जो अपियर्ड हुए हैं वो कमा, वे घटा है, क्योंकि वो देखा भाई हमसे ये होगा नहीं, हम नहीं कर पाएंगे, वो छोड़ दिए, ठीक है। Vinod left, maximum Vinod left. उसके बाद चर्चा करेंगे you know the cut off always lie five to six minimum marks above average score. जैसा कि आपने यदि टेस्ट बुक पे टेस्ट दिया होगा तो देखा होगा कि एवरेज स्कोर जो रहता है उससे कट ऑफ पाँच सात नंबर दस नंबर पंद्रह नंबर आगे ही रहता है, ठीक है। तो उस हिसाब से कट ऑफ रहता है। तो एवरेज स्कोर यदि सिक्सटी थ्री है यहाँ पे हमने देखा है तो पाँच हम मिनिमम ले लेते हैं, यानी सिक्सटी एट आपका कट ऑफ के हिसाब से एक सेफ स्कोर रहने वाला है, यानी कि सिक्सटी एट you are के लिए हम बात करते हैं, ठीक है। आप अपना कैटेगरी के हिसाब से नीचे ऊपर कर सकते हो, दो तीन नंबर का अंतर देखने को मिलेगा लास्ट में, देखना आप। तो ये सिक्सटी एट हम you are के लिए लेके चलते हैं इस बार। अब हम बात कर लेते हैं भाई, जब ये वैकेंसी है तो previous year cut off of vacancy का भी चर्चा होना चाहिए। तो टोटल प्रीवियस ईयर वैकेंसी जो था सैंतालीस सौ बासठ था, इस बार कम गया वैकेंसी, सैंतालीस सौ तीस ही वैकेंसी, यानी तीस बत्तीस वैकेंसी कम गया, ठीक है, घट गया है। तो एप्लीकेशन लगभग पिछली बार सत्रह लाख हुआ था, सत्रह लाख एप्लीकेशन था, लेकिन जरूरी नहीं था कि सत्रह लाख स्टूडेंट अपीयर हुआ एग्जाम में, उसमें भी चालीस पैंतालीस परसेंट अपीयर हुआ होगा। तो ये था, ठीक है। ये पर सीट कंपटीशन जो था वो तीन सौ सत्तर था, पर सीट कंपटीशन वो तीन सौ सत्तर था पिछली बार, इस हिसाब से, ठीक है। और हम कट ऑफ क्या था ये देखिए, सबसे पहले जनरल के लिए पिछले बार कट ऑफ था सेवेंटी फाइव, ओबीसी के लिए सत्तर, एससी के लिए तिरसठ, एसटी के लिए अंठावन, और ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन था। क्या था? आफ्टर नॉर्मलाइजेशन, ठीक है। Cut off percentage according to vacancy 2019 ये नहीं देखना है आपको, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ हम लास्ट में बताएंगे किसी शॉर्ट वीडियो में, आखिर मैंने क्या कहा है। Cut off will be calculated on the basis of twenty six August to आठ September second phase exam, day by day level will be normalised. कहने का मतलब ये हुआ कि ये तो मैंने बता दिया, कट ऑफ जो बनेगा वो डे बाय डे के अनुसार से बनेगा। ऐसा नहीं कि फर्स्ट फेज में हुआ है या टोटल ओवरऑल जितना शिफ्ट हुआ है सबको मिला करके कट ऑफ डिसाइड होगा, बिल्कुल नहीं। कट ऑफ डिसाइड होगा आपके हिसाब स्कोर जो बनेगा, raw safe score, raw score, यानी कि आपका जो परसेंटाइल बनेगा वो आपकी शिफ्ट के हिसाब से, यानी कि आपका यदि पहला शिफ्ट में है तो उस शिफ्ट में देखेगा कि सबसे टॉपर स्टूडेंट जो उनका स्कोर कितना है, उस हिसाब से कट ऑफ डिसाइड होगा शिफ्ट वाइज, ठीक है। उस टोटल शिफ्ट वाइज को फिर नॉर्मलाइज किया जाएगा, उसके बाद कट ऑफ आपको बताया जाएगा फेज के हिसाब। पोल आप इससे पहले वाली वीडियो में देख सकते हो या किसी भी यूट्यूबर के यूट्यूब चैनल में चले जाना जहाँ जहाँ पर ज़्यादा सब्सक्राइबर है, हम आपको दिखा भी सकते हैं पोल। चलिए हम दिखाई देते हैं, लास्ट में दिखा देंगे, ठीक है। उसके बाद चर्चा कर लेते हैं no one can say exact cut off. हाँ देखिए, सबसे बड़ा बात यह है कि कोई जो यूट्यूब पर कोई ऐसा यूट्यूबर दिखा दीजिए आपको कितना बड़ा से बड़ा चैनल वाला, भले ही बहुत दस बीस सालों से पढ़ा रहा हो यूट्यूब पे, लेकिन जो एग्जैक्ट कट ऑफ बता दिया हो एन टी पी सी में या किसी में सेम टू सेम मिल गया हो, बिल्कुल ऐसा नहीं है, क्योंकि कट ऑफ कोई नहीं बता सकता, सिर्फ सेफ स्कोर बता सकता है। मैं भी सेफ स्कोर बता रहा हूँ कि आप यदि इतना स्कोर कर रहे हो तो आप सेफ हो, यानी आप फिजिकल के आगे की तैयारी कर सकते हो, कॉन्फिडेंट रहो, ठीक है। आपको कोई नहीं, क्योंकि स्टूडेंट जितना अटैम्प्ट करेगा भाई उसी हिसाब से कट ऑफ बनेगा। तो वो अटैम्प्ट मैं बता रहा हूँ कि उस हिसाब से कितना अटैम्प्ट किया, कितना सेफ स्कोर रहने वाला, डिक्रीज करके नेगेटिव काट करके वो अटैम्प्ट बता रहा हूँ, उस हिसाब से कट ऑफ क्या जाएगा वो आफ्टर आफ्टर ऑल, मतलब कितना कैंडिडेट, हम तो अंदर अंतर्यामी नहीं है। कोई भी ऐसा यूट्यूबर जो बता रहा है एग्जैक्ट कट ऑफ, वो अंतर्यामी नहीं है, वो अंदर में जाकर के नहीं देखा है कि भाई आ, कोई एक्सेलेंट बंदा भी है जो नाइन्टी नाइन्टी कर रहा है। मान लीजिए किसी जॉन से ऐसा दो, दो तीन सौ वैकेंसी या चार सौ स्टूडेंट पहुँचा जो नाइन्टी प्लस सही में सही में कर दिया कि पढ़ने वाला स्टूडेंट, तो अंतर में कितना क्या है वो किसी को मालूम नहीं। बाहर आकर के जो पता चला बस उसी हिसाब से लोग कट ऑफ डिसाइड करते हैं, लेकिन कट ऑफ नहीं, सेफ स्कोर बतानी चाहिए, क्योंकि सेफ स्कोर डिसाइड होता है टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी के अनुसार से। आप इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि सेफ स्कोर इतना रहने वाला था। देखिए आप सेफ स्कोर क्या रहने वाला है, सेफ स्कोर रहने वाला जनरल का, यदि आप जनरल से बिलोंग करते हो यूआरसी अनरिजर्व कैटेगरी से, तो आपके लिए sixty nine plus minus two, ठीक है, ये आपके लिए सेफ स्कोर रहने वाला है। Sixty nine plus minus two आपके लिए सेफ स्कोर रहने वाला है। यदि आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो sixty seven plus minus two, E W S sixty three plus minus two, S C fifty seven plus minus two, S T fifty four plus minus two, यानी कि आपका ये मार्क्स यदि इस ये है सेफ स्कोर रॉ मार्क की बात करते हैं हम, ठीक है। हाँ, दो चार नंबर नीचे भी है तो भी आप तैयारी में लगे रहो, क्योंकि हम एग्जैक्ट कटअप कोई नहीं बता सकते। पहले बताऊँ, सेफ स्कोर बता रहा हूँ। और ये सेफ स्कोर ऐसा वैसा नहीं है कि आप कटअप निकलेगा कहीं दस नंबर जाके आगे चला जाएगा, दस नंबर नीचे, बिल्कुल नहीं, दो चार नंबर आगे पीछे रहेगा, मतलब इसी के आसपास रहेगा, ठीक है।
तो आप ज़्यादा नंबर है तो बढ़िया और बहुत बहुत बढ़िया है। इसके, इससे दो चार नंबर कम भी है तब भी आप सही से लग सकते हो एग्जाम में, ठीक है। तो ये यदि इतना रॉ स्कोर है आपका काट करके निगेटिव कट सेट करके, तो आप आराम से फिजिकल की तैयारी में लग सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट चर्चा कर लेंगे एक्स सर्विसमैन के लिए। बहुत सारे स्टूडेंट कंप्लेन किए थे कि भाई सब जितने भी यूट्यूबर है केवल इतना एस टी तक बता देते हैं, एक्स सर्विसमैन पी उसके बाद सी डबल सी ए का नहीं बताते हैं, फिर भी वो जितने भी कैटेगरी है सबका नहीं बताते हैं। तो मैं बता देता हूँ आप लोगों के लिए कि आप यदि एक्स सर्विसमैन हो तो क्वालिफाई मार्क्स आपके लिए केवल अट्ठाईस से चालीस है, आप याद रखना। You are category का चालीस मैक्सिमम ले लेना यहाँ से, यदि आप you are category से बिलोंग करते हो तो यहाँ से उठाना चालीस बत्तीस ऐसे करके आप मिनिमम अट्ठाईस तक जाओगे, इतना कटअप रहने वाला है। यानी आप क्वालिफाई मार्क कर लो। सेम इसके लिए भी, मतलब सी सी ए से कमर्शियल अप्रेंटिस एक्ट वाले के लिए भी सेम कटअप रहने वाला है, चाहे पी एस डब्ल्यू के लिए फिजिकल हैंडीकैप्टेड हो या कोई भी हो, पी डब्ल्यू डी, सबके लिए कटअप रहने वाला है सेम क्वालिफाइंग मार्क। यानी आप क्वालिफाई कर लो, आपके लिए वही दो चार नंबर अपना कैटेगरी के अनुसार से आप देख लेना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। After percentile your percentile must be lie above five ninety five percent. देखिए परसेंटाइल इस बार जो कटअप बनेगा आपके नंबर पे नहीं बनेगा, बल्कि आपके शिफ्ट में कितने स्टूडेंट है आपसे आगे उसके हिसाब से बनेगा। यानी टॉपर जो स्टूडेंट है, यानी टॉपर का स्कोर है अस्सी यदि आपके शिफ्ट में, किसी के शिफ्ट में टॉपर का स्कोर सिक्सटी है तो सिक्सटी के अनुसार से कटअप डिसाइड होगा। हाँ, आपके शिफ्ट में अस्सी के अनुसार से कटअप डिसाइड होगा। अब ये देखेगा कि अस्सी सत्तर और अस्सी के बीच में कितना ऐसे स्टूडेंट है नंबर ऑफ वैकेंसी से कंप्रोमाइज़ करके, जो कि मतलब कंपेयर करेगा, और जो नंबर ऑफ वैकेंसी कितने हैं और कितने की कितने इतने और इतने बीच में नंबर कितने स्टूडेंट ऐसे आते हैं। सत्तर से अस्सी बीच में कितने, मान लीजिए सौ स्टूडेंट है, अब वैकेंसी भी सौ है तो सत्तर से स्टूडेंट का अस्सी के बीच में जिसका भी स्कोर होगा सबको ले लिया जाएगा। परसेंटाइल यानी जिनका अस्सी परसेंट अस्सी नंबर है उनका सौ परसेंटाइल मान लिया जाएगा और आपका उसी हिसाब से परसेंटाइल डिसाइड होगा। तो कोशिश करना कि आपका परसेंटाइल नाइन्टी फाइव परसेंट के आसपास में रहे तो बढ़िया रहेगा। नाइन्टी प्लस रखना हमेशा, आप किसी भी कैटेगरी से हो तो नीचे भी जा सकता जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन नाइन्टी के आसपास में रखना you are category से हो आप तो, ठीक है। तो थैंक यू गाइस, यदि आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए और सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब नहीं किया है तो, क्योंकि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सब्सक्रिप्शन और मोटिवेशन, ठीक है। क्योंकि सब्सक्राइब करिएगा तो हमें भी थोड़ा अच्छा लगेगा, मोटिवेट मोटिवेट हो गए और तो इससे इससे बेहतर करने की कोशिश करेंगे। और प्लीज़ क्विज़ ग्रुप से जुड़िएगा। यदि आपने स्किप करके वीडियो देखा है तो प्लीज़ स्किप मत करिए, शुरू से फिर से देखिए, तब जाके पता चलेगा एग्जैक्ट क्या हुआ है एग्जैक्ट कट ऑफ के बारे में, ठीक है। पोल आप देख लेना, मेरे टेलीग्राम चैनल पे पोल डाला गया है या किसी भी यूट्यूबर के जो मैक्सिमम पोल डाला गया आप देख लेना। इसलिए हम ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, डिस्कस नहीं करेंगे उसके, उस पर जो एग्जैक्ट है वो हम बता दिए। नेक्स्ट कट ऑफ जितने भी बचा हुआ है सेकंड फेज़ का हम तुरंत लेके आएंगे वीडियो। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।